नमस्कार दोस्तों, Math Sagar चैनल में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल को पहली बार अगर आप देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी भी आप दबाइए ताकि आपको नई जानकारी Chemistry की ओर जो है मिलती रहे। तो देखिए, ऐसे जो है Chemistry विषय जो है बड़ा ही टफ माना जाता है, इसीलिए आप Chemistry पर जो है दिल दिमाग लगा दीजिए। अब दिन जो है कि दिन करीब आ रहा है, ठीक है, और आपको पूरा जो है पूरा आपको दिखाना है, लिख कर बताना है, एग्जाम देना है कि मैंने कितना पढ़ा, ठीक है। तो देखिए, इसमें फ्रीडल क्राफ्ट क्राफ्ट सब क्रिया क्या है और मैं अब क्रियाएं आपको बता रहा हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट है उसको चलिए देखा जाए। जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को, देखिए यहाँ पर आ रहा है किसी एल्किल और एसिल हैलाइड को, जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक का हाइड्रोकार्बन और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को निर्जल ए सी एल थ्री उत्प्रेरक की उपस्थिति में अवकृत करते हैं तो बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु एल्किल या एसिल मूलक द्वारा प्रस्थापित हो जाता है। इस अभिक्रिया की फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया कहते हैं। देखिए, आप ज़्यादा लोग Chemistry पढ़ते हैं, लोग समझते नहीं हैं, केवल पढ़ते जाते हैं और फिर दिमाग से उतर जाता है। इसका कारण यही है कि उसको समझ नहीं पाते हैं सही से। जब तक आप समझ के याद नहीं करेंगे तब तक वह आपका पढ़ना क्या है, भूलने के बराबर है। जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, देखिए इसमें आ रहा है बेंजीन या अन्य एरोमेटिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को निर्जल ए या ए सी एल थ्री उत्प्रेरक की उपस्थिति में, करा किया बेंजीन हो या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन हो, ठीक है, और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को, कह रहा है कि ये भी जो है इसमें भी अगर एल्किल हो या एसिल हैलाइड को, इसमें कह रहा है जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को निर्जल ए सी एल थ्री की उपस्थिति में जब अवक्रित करते हैं अभिकृत करते हैं तो बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु एल्किल या एसिल मूलक द्वारा प्रस्थापित हो जाता है। देखिए, अगर एल्किल रहेगा तो एल्किल द्वारा, एसिल रहेगा तो एसिल एसिल मूलक द्वारा प्रस्थापित हो जाता है। इस अभिक्रिया को फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया कहते हैं। आइए चलते हैं उदाहरण की तरफ। C six S six plus plus C H three C L, ये देखिए यही बेंजीन है, यह उपस्थिति में A L C L three के साथ हो रहा है तो सी सिक्स एच फाइव, यहाँ से देखिए एच सिक्स था तो यहाँ से एच यहाँ अलग हो गया और ये सी एच थ्री इसके साथ जुड़ गया और एच जो अलग हुआ है यहाँ से एच सी एल यहाँ आ गया। आप समझ गए होंगे अब।
सी सिक्स एच सिक्स, यहाँ भी सिक्स है, यहाँ भी सिक्स है, और यहाँ C H three C L है, तो सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री ये मिलकर एक साथ हो गया, और उसमें एक एच बचा हुआ था ना, इसलिए जो है एच इस सी एल के साथ मिलकर एच सी एल अलग हो गया। यही टॉलुइन है, C six H five C H three, C six H five C H three, यही टॉलुइन है। अब फिर देखिए benzene C six H six में C H three C O C L acetyl chloride है। आप सूत्र को भी, यह सूत्र का नाम भी जानिए, ठीक है। सी सिक्स एच सिक्स पर एसिटिल क्लोराइड जब है निर्जल A L C L three की उपस्थिति में जब होता है यहाँ, तो ये होता है C six H five C O C H three, जैसे सेम उसमें हुआ था सेम यहाँ भी वही सेम प्रक्रिया पहले वाला दूसरे में भी हुआ है। सी सिक्स एच फाइव और सी ओ सी एच थ्री हो गया, ये जुड़ गया इसके साथ, इसमें एच बचा तो एच इसके साथ सी एल के साथ एच सी एल अलग हो गया। यही एसिटोफिनान है। देखिए किसका क्या नाम है, एसिटोफिनान, ठीक है। अगर आपकी जो आपको अगर ये समीकरण इस तरह से नहीं याद होता है तो इसका मैं उपाय बताता हूँ आपको। आप इसको पढ़िए तन मन से पहली बार, उसके बाद दूसरी बात कॉपी पर उसको बिना देखे लिखिए। अगर आप इसको लिख लेते हैं तो समझिए आपके दिमाग में और हाथ में आपको यह लर्न हो जाएगा, ठीक है, बैठ जाएगा हाथ में, आप लिख सकते हैं कभी भी। देखिए अगला जो निकल के आता है एल्डोल संघनन। एल्डोल संघनन क्या है? ये जो है कार्बनिक यौगिक जिसमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु होता है, कार्बोनिल यौगिक जिसमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु होता है, N O H, K two C O three आदि की उपस्थिति में संघनित होते हैं। किसकी किसकी उपस्थिति में? एन ओ एच की उपस्थिति में और के टू सी ओ थ्री आदि की उपस्थिति में। ऐसी एसिल्डिहाइड संघनित होकर एल्डोल बनाता है और इस अभिक्रिया को एल्डोल संघनन कहते हैं। देखिए C H three C H O plus plus H into C H two C H O मिलकर यहाँ देखिए C H three C H C H C H three C H और यहाँ से ये ओ एच, देखिए इसको ब्रैकेट में कर दिया है, बाकी सेम चीज़ वही C H two C H O कर दिया है, इसमें कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं हुआ है। ये ओ एच ओ और एच को मिलाकर यहाँ ब्रैकेट में कर दिया है, बाकी सब इसमें सेम वही यही एल्डोल है, यही एल्डोल है। यह संघनन दो समान या भिन्न एल्डिहाइडों के अणुओं में, दो समान या भिन्न कीटोनों में तथा एक एल्डिहाइड एल्डिहाइडों तथा एक कीटोनों के मध्य हो सकता है। देखिए प्रोपिल एल्डिहाइड उदाहरण C H three C H two C H O, ये प्रोपिल एल्डिहाइड है। सी एच ग्रुप क्या होता है? ये एल्डिहाइड का प्रतीक है। प्लस एस एल्डिहाइड देखिए H C H two C H O मिलकर यहाँ एन ओ एच जब करेगा तो C H three C H two और C H I O H मिलकर यहाँ सेम वही प्रक्रिया यहाँ भी हुआ है। देखिए तो इस प्रकार इस वीडियो को खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि Chemistry जो है सबको जो है आसानी से याद हो सके और वीडियो को लाइक भी करिएगा। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।